हलो एवरिवन, I am Bikram बर्मा आज देखेंगे बहुत स्टुएंट को confusion यह रहता है कि sir, energy loss का मतलब क्या होता है हाना, तो energy loss का मतलब बहुत स्टुएंट को mind मी यह चलता है और mind मी यह सिवर रहता है कि energy loss का मतलब heat के फौंब में energy का determination यह गलत concept है हाना ऐसा नहीं है कि heat के फौम में जो dissipation हो रहा है उसको केवल हम energy loss करते हैं गलत बात है जैसे मैं बात बता रहा हूं आपको कि आप heater का इस्तमाल करते हैं या गिजर का इस्तमाल करते हैं तो वहाँ पर क्या करता है heat के दौरा हम क्या करते हैं इस्तमाल कर रहा है heat का इस्तमाल यदि वो energy किसी और फौर में convert कर जा तो हम उसको अपनाम देते हैं क्या energy loss जैसे मैं बात करते हूं आपको transmission line में chronal loss की बात करते हैं तो chronal loss में क्या होता है बहुत के बच्चों को ये confession होता है कि chronal loss में sir heat के फौर में energy dissipate करता है जिसको हम आपने बोलते है power loss जो की इसका disadvantage है म आई बता रहा हूं आपको कि ये गलत concept है concept सही क्या है कि chronal loss के दुरौन देखते हैं क्या कि आपको वहां पर light ring दिखाए पड़ता है और आपका hedging sound दिखाए पड़ता है तो वह जो हम लोग चाह रहते मतलब electrical energy जो वहां पर है वह दो पहौं में कर्वठ हो गया एक light energy के फ जिसको हम लोग बोल सकते हैं कि ये power का loss हो रहा है तो वहां पर बहुत बच्चे को confusion रहता है कि क्रोणा के दौरान power loss का मतलब heat dissipation का फाम में आपका हो जाना उसी को बोलते है energy loss ये गलत concept है ध्यान में यही रखिए कि electrical energy यदि किसी और energy में आपका करभड कर जा रहा है तो दूसको हम लोग बोलते हैं क्या power का loss in the case of corona राइट